नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मेरा नाम उदीप तारन है और इस वीडियो में हम बिहार की राजनीति पर एक गंभीर चर्चा करेंगे। गंभीर इसलिए कह रहा हूं क्योंकि बीजेपी बौखलाई हुई है, बीजेपी असहजता के प्रकाष्ठा पर है सीट शेयरिंग को लेकर। देखिए, बीजेपी की इसे आप भूल कहिए या जल्दबाजी, nitish kumar को एनडीए में लेना शायद बीजेपी के लिए बहुत भारी पड़ रहा है। हम हर एक पार्टी का जिक्र करेंगे, upendra kushwaha की पार्टी हो या फिर chirag paswan की पार्टी हो या खुद jitan ram manjhi हो। दो दिन पहले jitan ram manjhi ने एक बड़ा सभा किया, उसमें उन्होंने यह एहसास दिला दिया कि हमने nitish kumar का कर्जा उतार दिया है। 125 वोट जो पड़े थे nitish kumar के पक्ष में, उसमें चार वोट Manjhi जी के थे, नहीं तो आज बिहार के सीएम नीतीश नहीं बने होते। तो हर एक पार्टी कितनी असहज है और नीतीश के एंट्री के बाद एनडीए का जो सीट शेयरिंग का फॉर्मूला था वो पूरी तरीके से बिगड़ चुका है, समीकरण बिगड़ चुका है, गणित बिगड़ चुका है और आज स्थिति ऐसी है कि बीजेपी इनडिसिसिव पोजीशन में है, मतलब फैसला नहीं ले पा रही है कि सीट शेयरिंग होगा कैसे। एक तरफ महागठबंधन है जहां पर सीट शेयरिंग हो चुका है, छह सीट पर वाम, छह सीट पर कांग्रेस, अट्ठाईस सीट पर राजद लड़ेगी, ये बात लगभग फाइनल है। तीन प्रत्याशी के नाम भी लालू ने लालू जी ने घोषित कर दिया। पूर्णिया से पप्पू यादव लड़ेंगे, पाटलिपुत्र से मीसा भारती लड़ेंगी, बक्सर से सुधाकर सिंह भी लड़ेंगे और भी कई नाम हैं जिन पर बात लगभग इस महीने के अंत तक फाइनल हो जाएगा। लेकिन एनडीए में लगता है जैसे नेताओं को सांप सूंघ गया है। कारण समझिए, पूरा खेल समझना होगा कि आखिर एनडीए में भूल हुई कहां पर। क्या सच में नीतीश को साथ लेना बीजेपी के लिए एक हिस्टोरिकल ब्लंडर बन गया, ऐतिहासिक भूल बन गया, क्या मसला है? शुरुआत करेंगे हम उस नेता से जिसने सबसे अधिक मुखालफत nitish kumar की की। आज वो नेता एनडीए में हाशिए पर है, chirag paswan का हम जिक्र कर रहे हैं। फिर upendra kushwaha की भी हम बात करेंगे, jitan ram manjhi की भी बात करेंगे और एक और नेता है जो शायद आज बेहद खुश हैं कि नीतीश एनडीए में चले आए और उनका पक्ष मजबूत हो गया, पशुपति कुमार पारस पर भी हम बात करेंगे। chirag से हम शुरुआत करते हैं वीडियो की। देखिए, chirag paswan राजनीतिक करियर देखिए, 2014 में पहली बार जमुई से चुनाव लड़े, सांसद बने, 19 में फिर रिपीट किए, बड़े बहुमत से सांसद बने। 20 में पार्टी टूटी जब उनके पिताजी का देहांत हो गया, निधन हो गया स्वर्गीय रामविलास पासवान का। 21 आते आते तक पार्टी भी टूटी और परिवार भी टूट गया। तब से chirag अलग थलग पड़े, एनडीए से बाहर हो गए। एनडीए से बाहर तो वो 20 के विधानसभा चुनाव में ही हो गए थे, लेकिन एक आस लगी chirag paswan को जब 18 जुलाई 2023 को खुद पीएमओ से फोन गया, अमित शाह ने उन्हें बोला कि एनडीए घटक दल की बैठक चल रही है, सभी पार्टी शामिल है और आप हमारे पुराने सहयोगी रहे हैं, वाजपेयी जी के समय से आपके पिता हमारे सहयोगी रहे हैं, आप आइए एनडीए का दामन थामिए, आपके सभी शर्तों को हम मंजूर करेंगे। chirag के आंख में रोशनी आई, खुशी दिखी चेहरे पर, मीडिया में भी मुस्कुराकर बोलने लगे, लगा जैसे उनकी छह सीट उनको वापस मिल गई है। खेल सही चल रहा था, गुणा गणित सही बैठा था। अचानक 28 जनवरी को बिहार में एक बार फिर तख्ता पलट हो जाता है। उसके दो दिन पहले की तस्वीर सामने आई जब chirag paswan दिल्ली पहुंचे, अमित शाह के सामने अपनी परेशानियों को रखा कि भाई जिस nitishkumar के खिलाफ अब BJP के कहने पर या खुद अपने मर्जी से जो एक मोटी लकीर उन्होंने खींच रखी है, एक ऐसी लकीर जिसको ना नीतीश लांघ सकते हैं ना Chirag लांघ सकते हैं, मतलब राजनीतिक दुश्मनी से ऊपर की दुश्मनी Chirag ने nitishkumar से ठान लिया। और अब वही nitishkumar के शपथ ग्रहण समारोह में जब Chirag जेपी नड्डा के साथ पहुंचते हैं, उस समय से ही इस बात का अनुमान लग गया था कि Chirag इस गठबंधन में कितने दिन टिकेंगे, दिन उंगली पर गिना जा सकता है। कारण पहले जहां छह सीट की बात हो रही थी वो तीन सीट पर आई। हमने वो खबर आपको दिखाया कि Chirag को तीन सीट से अधिक BJP अब नहीं दे सकती है। अब जो खबर निकल कर आ रही है और दिल्ली से यह खबर आई, उनकी पार्टी के विश्वस्त सूत्रों से जो खबर हम तक पहुंची है वो ये है कि अब BJP Chirag को दो सीटों पर ही निपटाने का मूड बना रही है। फैसला तो अभी नहीं हुआ है, लेकिन जो खबरें निकल कर आई हैं, अब ऐसे स्थिति में आप खुद बताइए, जो हमारे दर्शक हैं, जो हमारे रेगुलर दर्शक हैं, रेगुलर व्यूअर्स हैं, कि एक तरफ महागठबंधन है जहां Tejashwi की तरफ से डबल डिजिट में सीट का ऑफर है, हाजीपुर का ऑफर है, मतलब दस सीट तक Tejashwi तैयार है Chirag को देने के लिए हाजीपुर के साथ। Chirag वहां क्यों नहीं जाए? क्या ऐसी मजबूरी है कि आखिर वो nda में ही रहे? और उससे भी बड़ा मसला यह है कि युवा चेहरा है chirag paswan, युवा चेहरा है तेजस्वी यादव, अगर एक साथ एक मंच पर आते हैं तो बड़ा खेल nda के लिए हो सकता है बिहार में। nda का समीकरण गड़बड़ा सकता है, nda का वोट शेयरिंग गड़बड़ा सकता है। तो ये एक बड़ा मसला nitishkumar के एंट्री के बाद बना है बिहार में, जहां पर nitishkumar, अब माफ कीजिएगा, chirag paswan जो है वो पूरी तरीके से अनकंफर्टेबल है। उनकी पार्टी की तरफ से बयान नहीं आ रहे हैं, पार्टी साइलेंट मोड में चली गई है, नेता कुछ बोलने को तैयार नहीं है और अब स्थितियां ऐसी हैं कि chirag paswan भी नहीं कुछ बोल पा रहे हैं, बस एक ही धुन रिपीट कर रहे हैं कि हाजीपुर हमारा है, हमारा रहेगा। लेकिन कैसे रहेगा? nda में पारस के लिए फील्डिंग nitishkumar कर रहे हैं, ये सभी जानते हैं। जिस दिन nitishkumar ने शपथ लिया उसके अगले दिन पारस पूरा बुके और मिठाई और पूरा जाकर लगा जैसे संधि मिलान होता है उस तरीके से मिलान किए nitishkumar से पशुपति कुमार पारस। पुरानी मित्रता है, दोनों सीनियर लीडर्स हैं, बीच में Chirag कहां एग्जिस्ट करते हैं और BJP Chirag को तवज्जो क्यों देगी? तो Chirag के लिए ऑप्शन बी महागठबंधन हो सकता है। इसलिए मैंने वीडियो की शुरुआत में कहा कि nda में एक बड़ा घमासान मचा हुआ है जिसके नेतृत्व Chirag कर रहे हैं। दूसरा चेहरा अब हम बात करते हैं, jitan ram manjhi पर आइए। jitan ram manjhi को लेकर अट्ठाईस माफ कीजिएगा बारह फरवरी को हमने सुबह सवेरे खबर चलाई थी कि Manjhi जी के लिए आज गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, महागठबंधन से उनको सीएम बनने का ऑफर था, लेकिन उन्होंने उसे ठुकरा दिया। क्यों ठुकराया और मिला क्या उनको?
उनके बेटे संतोष कुमार सुमन को वही विभाग दिया गया नीतीश कुमार की तरफ से जिस विभाग को छोड़कर वो नीतीश कुमार की पार्टी से गठबंधन उन्होंने तोड़ा था। पिछड़ा एवं अति पिछड़ा कल्याण विभाग, जिस विभाग से नाराज होकर संतोष सुमन ने गठबंधन तोड़ दिया था नीतीश कुमार से, नीतीश कुमार ने फिर वही विभाग जो है वो संतोष सुमन को थमा दिया। दो विभाग की मांग की गई थी, दो मंत्री पद की मांग की गई थी जीतन राम Manjhi से, उसको भी अनसुनी कर दिया गया। मुख्यमंत्री पद तो खैर सपना है, वो तो नीतीश कुमार देने से रहे, कम से कम डिप्टी सीएम ही बनाया जाता, कोई बड़ा मंत्रालय दिया जाता संतोष सुमन को तो थोड़ी संतुष्टि होती। और असंतुष्टि कितनी है जीतन राम Manjhi में, इसका अनुमान अगर आपको लगाना है तो परसों जो उन्होंने बापू सभागार में भाषण दिया है उसे आप सुन लीजिए। साफ तौर पर चेतावनी दिया है जीतन राम Manjhi ने। शराबबंदी को लेकर उन्होंने बोला, सीट शेयरिंग को लेकर उन्होंने बोला, आ, बेटे संतोष सुमन को मुख्यमंत्री बनाने तक की बात उन्होंने कह दिया। यहां तक उन्होंने कहा कि अगर 40 सीट हमारे जीत जाते हैं हम, तो हम बिहार में जो लिक्विड बैन है, शराबबंदी है, उसे खत्म कर देंगे। मतलब Manjhi की मांग है कि कम से कम उनको विधानसभा में 40 सीटें दी जानी चाहिए एनडीए गठबंधन की तरफ से। लेकिन क्या आपको लगता है नीतीश कुमार के रहते यह संभव होगा? कभी संभव नहीं होगा। जब इतना बड़ा कुर्बानी जीतन राम Manjhi ने दिया, अपने सीएम के गद्दी तक उन्होंने ठुकरा दिया, जो लालू जी की तरफ से ऑफर था, खुला खबर था यह मार्केट में, उसको ठुकराया गया और तब मिला क्या जीतन राम Manjhi को। और क्या गारंटी है कि जीतन जीतन राम Manjhi को लोकसभा में उनके मन मुताबिक सीट दिया जाएगा? जो अभी तक खबर है वो यही है कि मात्र एक सीट उनको BJP देने जा रही है, गया सीट, जहां से विजय Manjhi अभी सांसद हैं जेडीयू के, एकमात्र एक सीट। तो क्या Manjhi जी को स्वीकार होगा? और जहां तक गया लोकसभा सीट की बात है, वहां से विजय Manjhi अभी सिटिंग एमपी हैं जो जदयू के हैं। जहानाबाद की मांग है जीतन राम Manjhi की, जहां से चंद्रेश्वर चंद्रवंशी सांसद है, वो भी जेडीयू के हैं। तो क्या नीतीश कुमार अपने सिटिंग एमपी का टिकट काटने देंगे जीतन राम Manjhi के चलते, जिनके बेटे को एक मन मुताबिक विभाग तक नहीं दिए? इतना करने के बावजूद क्या अगर सब ये सही बात है, गणित पे जाए अगर हम, तो 125 वोट जो पड़ा एनडीए के खेमे में, एनडीए के पक्ष में नीतीश कुमार को सीएम बनाने के लिए, उसमें चार वोट तो जीतन राम Manjhi का है, उसे अगर निकाल दिया जाए तो यह सरकार आज बिहार में गिर जाएगी। तो एक बहुत बड़ी असंतुष्टि जीतन राम Manjhi के अंदर भी है, इस बात से हम इनकार नहीं कर सकते हैं। और लोकसभा में समय है, कोड ऑफ कंडक्ट लगने में समय है, उसके पहले अगर chirag paswan के साथ जीतन राम Manjhi महागठबंधन में चले जाए, जहां पर आज भी उनके लिए बड़ा ऑफर है, आज भी लालू प्रसाद यादव का वही ऑफर है Manjhi जी के लिए जो 28 जनवरी को था और फिर जो 12 फरवरी को था। तो यह दूसरा एंगल हुआ एनडीए गठबंधन के अंदर। अब तीसरे पर हम चलते हैं, upendra kushwaha. upendra kushwaha को बिहार में बर्बाद किस नेता ने किया राजनीतिक तौर पर? यह सवाल अगर हम करें तो सिर्फ एक नाम आता है, वो है nitishkumar.
पहले उनकी पार्टी को अपने पार्टी में विलय करवा लेते हैं। आरएलएसपी जो पार्टी थी 2020 विधानसभा चुनाव भी लड़ी, 19 भी लड़ी लोकसभा, और उसके बाद एमएलसी उनको बनाया गया, एक मंत्री पद तक upendra kushwaha को नहीं दिया गया। सपना तो डिप्टी सीएम का था, लेकिन एक मंत्री पद तक उनको नहीं दिया गया, जिसके बाद नाराज होकर और फिर Tejashwi को उत्तराधिकारी बताया जाना, कई तरह के मामले। और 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 पिछले 20-30 साल से समता पार्टी रही, उस समय से अगर आप उठाकर देखिए तो upendra kushwaha को एक उभरता हुआ नेता के तौर पर हमेशा किसी नेता ने रोका तो वो nitishkumar. अब जहां तक सीट शेयरिंग की बात है, तीन सीटों की चर्चा पार्टी के अंदर चलती है। मतलब upendra kushwaha ने अपनी मांग जो रखी है अमित शाह के सामने, वो तीन सीट को लेकर है। एक तो काराकाट है, दो और सीट चाहिए upendra kushwaha को। क्या nitishkumar को यह मंजूर होगा? और nitishkumar से बड़ा सवाल यह है कि वो upendra kushwaha जिन्होंने मिनिस्टर रहते हुए जब 2014 का लोकसभा चुनाव हुआ उस समय इनके तीन सांसद जीते थे, ये खुद केंद्र में मंत्री बनाए गए थे और इन्होंने BJP का साथ छोड़ दिया था। क्या अब BJP कॉम्प्रोमाइज करेगी upendra kushwaha के नाम पर? क्यों कॉम्प्रोमाइज करेगी? क्या भरोसा है इस बात का कि upendra kushwaha 2029 तक अगर तीन सीट जीत जाते हैं तो एनडीए गठबंधन में रहेंगे? इस बात का कोई गारंटी नहीं है। तो upendra kushwaha के लिए भी स्थितियां अब 2014 वाली नहीं है। हालांकि उनकी नई पार्टी बनी है राष्ट्रीय लोक मोर्चा, अभी इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो रजिस्ट्रेशन होने के बाद, पंजीकरण के बाद जो नाम मिला है वो राष्ट्रीय लोक मोर्चा है। लेकिन क्या आरएलएम को एनडीए गठबंधन में BJP उस तरह सीट देगी? तो एक बड़ी असहजता, एक बड़ी असंतुष्टि upendra kushwaha के अंदर भी है। तो आप समझिए कि जो मुख्य घटक दल हैं एनडीए में, चाहे वो Chirag हो मतलब लोजपा रामविलास हो, या jitan ram manjhi हो, हम हो हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा हो, या upendra kushwaha हो, आरएलएम, तीनों की स्थितियां ऐसी है कि तीनों के तीनों एनडीए में अपने लोकसभा के सीट शेयरिंग को लेकर आज इस स्थिति में है कि वो कुछ भी नहीं बोल पा रही हैं, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं है कि उन्हें कितना सीट मिल रहा है। कुछ के लिए अवरोधक nitishkumar बने हुए हैं तो कुछ के लिए BJP. ज्यादा समस्या तब हुआ जब nitishkumar nda में आ गए। उसके पहले तक जो गुणागणित था वो यही था कि 30 सीटों पर, 28 से 30 सीटों पर BJP लड़ती और बाकी 10 से 12 सीटों में इन पार्टियों को दिया जाता। लेकिन अब nitishkumar की एंट्री के बाद सीट जो है वो घट गया। पारस जी की पार्टी को दो सीट मिलने की चर्चा है, Chirag की पार्टी को दो से तीन सीट मिलने की चर्चा है, upendra kushwaha और Manjhi जी की पार्टी को एक एक सीट मिलने की चर्चा है। तो इतना बड़ा कुर्बानी ये क्यों देंगे? अब दूसरे गुणागणित पर हम आते हैं। दूसरा गुणागणित है कि अगर पासवान, Kushwaha और Manjhi ये तीनों अगर महागठबंधन में चले जाए एनडीए से निकलकर, तब क्या फॉर्मूला बनेगा और क्या मैसेज जाएगा बिहार के वोटर्स के बीच? तो अब इस पर हम चर्चा कर लेते हैं कि अगर ये तीनों एक साथ एक गठबंधन में आ गए, वो गठबंधन महागठबंधन है, उसमें एक और नाम आप जोड़ लीजिए, मुकेश सहनी। काफी नाराज हैं BJP से, ये कह चुके हैं, बार बार कहते हैं कि किसी भी कीमत पर हम एनडीए में नहीं जाएंगे, उनके विधायकों तक को तोड़ लिया गया।
अब आप समझिए इस समीकरण को कि एक तरफ मुकेश सहनी निषादों के नेता, एक तरफ upendra kushwaha कोयरी के नेता, एक तरफ chirag paswan पासवान के नेता और एक तरफ jitan ram manjhi और पारस और Manjhi को जोड़िए तो पूरे दलित के नेता। तो क्या मैसेज आएगा बिहार में कि पिछड़ा, अति पिछड़ा, दलित प्लस मुस्लिम प्लस यादव, क्या इस समीकरण का तोड़ nitishkumar है BJP के लिए? यह बड़ा सवाल है। क्या BJP nitishkumar पर इतना रिलाई करती है, इतना भरोसा करती है, इतनी निर्भर है कि nitishkumar अकेले पिछड़ा, अति पिछड़ा, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और मुस्लिम प्लस यादव का काट अकेले nitishkumar निकाल लेंगे BJP के लिए? यह BJP को तय करना है। समय बहुत कम बचा है, समय महज 15 से 20 दिनों का बचा है, इस बीच फैसला लिया जाना है। तो किस तरीके से BJP सेटल डाउन करती है यह चर्चा का विषय होगा और इस पर हमारी नजर बनी रहेगी। लेकिन अगर ये नेता पलटते हैं, चाहे वो Chirag हो, Manjhi हो, Kushwaha हो, सहनी हो, तो आप समझिए कि BJP का बेड़ा गर्क होने में बिहार में कोई भी नहीं रोक सकता है। तो इस रिपोर्ट के बारे में आपको क्या कहना है? फिलहाल इस चर्चा में इतना ही। मेरा नाम उदित तारन है, बहुत बहुत शुक्रिया।